तो 1.19 के most powerful mob के बारे में तो आप सभी लोग जानते होंगे लेकिन क्या ये सच में powerful है या फिर नहीं ये जानने के लिए हम इसकी fight करवाने वाले हैं Minecraft के mutant mobs के साथ जिसमें की भाई काफी तगड़े-तगड़े mobs होने वाले हैं फिर वीडियो को एंड तक पूरा एंजोई करना और एक चेलेंज है गाईस आप सभी लोगों के लिए कि आप लोग क्या इस वाले पाइट से subscribe कॉर्टन दबा सकते हो और हाँ अगर नहीं दबता है तो भाई सीधा उंगली से दबा के notification को वाल पर set कर ले ना और यहां से लीवर को फिलिक करते हैं ओके गाईस लेट सी गाईस क्या होने उत्तुरी यह चोटू कितना अबे एक सेगेंड भाई यह क्या खतरना का टेक कर रहा है ओ वेट सेगेंड भाई वाडन खतम हो गया यहां पर से क्या चल रहा है बच्ची की स्टाइल में एक में फिर से चली हूँ है इसको आगे बढ़ने देते हैं यह चुटकों कुछ जादा ही कमाल कर रहा है एक सेगेंड यह देखो भाई इसने वाडन को हरा दिया एक सेगेंड यार टाइस एक वाडन से काम ने चलने वाला दो प्ड़ते हारें एकदम से थपता करने वाले हो है इसके हातों में छुम करता घतरनाग वाली एक सेंड एक सेंड एक सेंड़ है वह भाई साब अभी है तूप च्रा सा है तो है भाई दिखने में लिफो एक यहाड μईस्ट से भी ज़ॉदा पावरफूल लिए ठोटा पे कि निकाल लिए भाई साब इसने अभी छोड़ा सा था कुछ दिन पहले बड़ अभी देखो भाई क्या ही तगड़ा वाला हो गया है यार यह क्या पंगा लेने वाला है मिर से जा छोड़ दिया तेरे को माफ किया ओके गाईज मेन फाइट पर ध्यान देते हैं 3 2 1 डबल से रिस्पॉन भी हो जाता ही है मतलब कि एक बारी में नहीं मरा रहा है यह नाव इंसाफ ही हो गई यार वाड़न के साथ नॉर्मल वाले जॉम्बी इस भी गाईज यह स्पॉन कर रहा है और इस बार देखो अपने वाड़न के यह लो वाले बार पर आ चुक है इसका मतलब कि भाई कुछ देर में वाड़न खतम होने वाला है यहाँ पर यह देखो गाईस कितने सारे चोटे-चोटे जॉम्बी मिलकर मार रहे हमारे वाड़न को अब यार वाड़न खतम हो गया बड़ी जॉम्बी ने क्या पता क्या खाके आया भाई अभी तक जिन्दा है अब दो वाड़न मिलकर एक म्यूटेंट जॉम्बी को मार रहे है भाई यह जॉम्बी गाईस इस बार फिर से मर चुका है और देखो यह मरतने से पहले भाई पाँच जॉम्बी इसको स्पॉन करके जाता है यार यह वाड़न गाईस देखो फिर से अल्टरा सोनिक बीम निकाल रहा है इसकी हेल्थ भी लो हो गई है एंड खतम खेल गाईस इसका मतलब कि इस बार भाई साब यह जीच चुका है आचल ज़्यादा खुश में तो भाई है न वाड़न वर्सिस म्यूटेंट एंडरमेन भाई साब यह देखो कितना ज़्यादा तकड़ा लग रहा है ओके डॉर को ओपन करते हैं वेट भाई साब दोनों में फाइट चालू हो भी गई है अल्ट्रा सोनिक गूम से अटेक कर रहा है हमारा वाड़न भाई साब यह क्या चीज है इसने तो एंडरमेन ने अपनी आत्मा बहार निकाल ली गया भाई एक सिकेंड यह पिंक वाले ए एक वाड़न को और स्पॉन कर दो तो क्या होने वाला है भाई वो फिर से एंडरमेन आ चुक है एक सेकंड वो तेरी इस वाले वाड़न ने भाई साहब अपने पहले वाले वाड़न का बदला ले लिया है एक चीज़ पिछली वाली वीडियो में बहुत सारे लोग बोल रह वाड़न वर्सिज म्यूटेंट स्केलेटन भाई साब यह देखो इसके हात में देखो गाइस बोजो है ना कितनी ज्यादा लार्ज वाली बोख है अब देखने वाले गाइस की वाड़न में कितने ज्यादा चेद करता है ओके तो इन दोनों के बीच का युद्ध श्टार् पाया यार और हमारे वाडन भाई साब ने पूरे चीतड़े चीतड़े उड़ा दिये भाई वाई साब क्या ही मज़ा आ रहा है अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइक बड़न नहीं दबाया ना दबा दो यार फटा फट से 500 के बस होने ही वाले हैं बहुत ज़दा पास आ पाई साब तीनों के तीनों पाँच ओ एक एक एक्ज़ोटल गई है दूसरी भी गई मात्रे हां पर तीन एक्ज़ोटल बची हुई है म्यूटेंट वाली एड मुझे नहीं लगता भाई ये फाइट जीतने वाले है पेडिये में एक्ज़ोटल है भाई साभी क्या लग रह भाई यार वॉर्डवा भाई साब सभी को मातते हुए जा रहा यार ओके सो गईस नेक्स्ट वाला रांड होने वाला है वाज़ीश 5 मिटने वाल्प्स भाई साब 3, 2, 1, let's go अभी देखते हैं भाई सब क्या fight होने वाली है इन सभी की भाई कितने ज़्यादा लार्ज है यार एक wolf को तो हरा भी दिया भाई सब तीन wolf बचे हैं मुझे नहीं लगता कि warden के सामने टिकने वाले है warden की health तो देखो भाई सब पूरी यल्लो वाले लेवल पर आ चुकी है बट कोई भी इनको मार नहीं पाया बड़े इन में से कोई भी warden को हाथ भी नहीं लगा पाया भाई देखो अभी warden की आधी से जाधा health बाकी है इसका मतलब warden ये वाले round को भी जीत गया भाई कितने round जीतेगा next वाला round होने वाला guys warden versus mutant drone और ये पिछले वाले zombie के जैसे एकदम mutant हो रखा है कतई अभी इसको भाई boom guys let's go अब देखते है भाई सब ये देखो fight चालू भी हो गई इन दोनों के बीच में tried and fake fake कर मार रहा है भाई कतई ये वाला drone warden ने इसको पहली बार हरा भी दिया फिर से warden के ओपर attack होना चालू हो गया लेकिन warden भाई मैं जब पता है जीत जाएगा इसके सामने ये देखो भाई साब दूसरी बार फिर से हरा दिया इसने पांच छोटे छोटे नॉर्मल वाले drone को भी उलाई है यार अब शायद ये warden टिक पाएगा या फिर नहीं टिक पाएगा भाई साब ये लो warden warden भाई अंतिम घड़ी के सांसे गिनता हुआ और अब ये warden खलास हो चुका है कुछ जादे ही powerful mobs आचुके हैं भाई साब मुझे तो ऐसे ही लगता है नेक्स्ट वाला राउंड होने वाला है warden versus mutant bees भाई साब ये bees नहीं है ये पूरी के पूरी एंडर ड्रेगन के बच्चे लग रहे हैं इतने जादा लार्ज है यार ये दीवार को वहां से हटाते हैं wall को 3 2 1 let's go एक सिकंड भाई इन्होंने पहले से ही fight start कर दी यार भाई invite तक नहीं किया मेंने में को एक सिकंड भाई बड़ी वाली वी को इस चोटू से warden ने चुटकियों में खतम कर दिया एक सिकंड अब शायद से इन में लड़ाई होने वाली है 5B कुछ करी नहीं पा रही है warden के आगे और warden भाई इनको उठा उठा के पेल रहा है सभी के सभी को यह देखो भाई इसका मतलब गाईस normal वाली बीज हो या फिर mutant वाली बीज warden का कोई कुछ भी नहीं विगार सकता भाई 5 wardens versus 1 mutant piglin brute भाईस अब मज़ा आने वाला है लेट्स को गाईस डोर को ओपन करते से ही देखते हैं कोन अटेक करने वाले सबसे पहले गाईस warden दे अटेक करा एंड एक सिगेंड भाई इसके पास हाथ में तलवार भी है एंड क्रोस बो भी है सिगेंड इस वाले warden को क्या हो गया भाईस अभी क्या कर रहा है भाई सा पांचों के पांचों मिलकर इस वाले piglin की चटनी बनाने वाले लगता है हमारा एक warden जाते हुए गाईस मर चुका है यार लेकिन अभी भी ये piglin brute का कुछ भी नहीं हुआ तगला डेमिज पढ़ रहा है गाईस दोनों टीमों को और अपने wardens तो अल्ट्रा सोनिक बीम को भी इस्तमाल कर रहा है भाई में को क्यों दूर फेक रहा हुए यार हमारा दूसरा वाला warden की भी health आदी हो चुकी और piglin brute कुछ भी नहीं हो रहा है भाई क्या खा के आए यार ये लास्ट वाला warden बचा है ये वाला mutant piglin भाई सच में कुछ जादे ही overpowered हो गया यार इनके सामने ये देखो एड ये warden का भी खेल खतम हो चुका है इसका मतलब गाईस कि ये वाला जो piglin brute है ये winner हो चुका है इस वाले round में और राइट सो गैस फाइनल वाला round होने वाला है वाई warden वर्सिज 10 hoglins के बीच में भाई सब ये hoglins कितने ज्यादा तकड़े हैं और सींग वाले अभी तक गैस अगर आपने इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं गया तो जल्दी से जाके फॉलो कर लो फटा फट से वागी अब चलते हैं या फिर warden fight करने वाला है या फिर गैस इनके हाँ तो पिलने वाला है भाई भाई दो दो तीन तीन hoglins मिलकर दो वाडन को मार रहे हैं यहाँ पर यह देखो भाई और अब यहाँ पर गैस तो टोटल के डोडल साथ hoglins बचे हुए हैं मतलब भाई यह पूरी की पूरी पावर से इस्तिमाल कर रहे हैं बट फिर भी warden इनको defeat कर दे रहा है अराम से यह देखो फोई सब इनको खतरनाग वाला attack करने के बाद भी warden इनको मार दे रहा है एक सिकेंड इधर वाले hoglins क्या कर रहे हैं इधर सिर्फ एक warden और दो दो खड़े हुए हैं बट कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं हमारे पास देखो गाईस टोटल पांच warden थे उनमें से सिर्फ तीन बचे हुए हैं मतलब कि भाई hoglins कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं wardens के सामने यह देखो भाई साब warden ने गाईस hoglin को खतम भी कर दिया यार अब सिर्फ मात्र गाईस एक हमारा hoglin बचा है मेदान के अंदर ओके लेट्स को गाईस अब यह इन दोनों से fight चल रही है इसकी एंड दो wardens वर्सिस वन hoglin गाईस बहुत ज़दा दोनों की health काफी ज़दा कम है warden की एंड क्या warden को मार पाता है यह भाई साब काफी ज़दा health कम थी और इन wardens की सिर्फ 20-20 hearts बचे हैं वर्ना गाईस hoglins जीतने वाले थे आज wardens के सामने एकदम गाईस कताई red वाली health पर लागर खड़ा कर दिया ल आपर सिर्फ 20-20